वेलकम टो आटो शिफ्ट्स, आज हम बात करने वाले हैं MG, Ester और हॉंडा एक क्रेटा की बेस वेरियंट की जिसमें हम एक छोटा सा कंपेरिजन करेंगे इंजिन को लेके, fuel capacity को लेके, suspension, features को लेके पहले स्टार्ट करते हैं MG की Ester से, Ester में आपको style base variant देखने को मिलता है और हॉंडा क्रेटा में आपको E variant देखने को मिलता है सबसे बड़ा जो दोनों में difference आता है वो आता है आपका क्रेटा में आपको infotainment offer नहीं किया जाता है बड़ एस्टर में आपको 10 inch का infotainment प्लस एक छोटी MID offer करी जाती है और difference की बात करें तो दोनों में आपको base variant जो है वो 1.5 litr का petrol engine मिलता है torque जो है वो दोनों का same है बाकि transmission में भी difference आ जाता है transmission में एस्टर में आपको 5-speed manual मिलता है और क्रेटा में आपको 6-speed manual transmission मिलता है fuel capacity की बात करें तो क्रेटा में आपको 60 litr मिल जाता है बड़ एस्टर में आपको 48 litr ही मिलता है बाकि safety में बात करें तो safety में आपको दोनों में आपको basic safety features मिल जाते है बड़ सबसे बड़ा जो difference एस्टर और क्रेटा के base variant में आपको देखने को मिलेगा कि एस्टर में आपको 4 tires में disc brake आपको मिल जाती है देखने के लिए बात की जाए तो officially अभी AMG ने अपने official claim average mileage को अभी नहीं बताया बाकि क्रेटा की बात करें तो क्रेटा में आपको around real life average मिल जाते हैं 16.8 kmpl की बट एस्टर में भी आपको इसी के around आप देखने को मिलेगा कि आप 16 से लेके 19 के बीच में ही आपको real life average देखने को मिल जाएगी क्योंकि आपकी driving के उपड़ डिपेंड करती है सस्पेंशन की बात करें तो suspension में aster में आपको makesoe strut मिल जाता है ar cricket में आपको behaving strut with coil spring मिल जाता है rare की बात करें तो रेयल में आपको torzen beam suspension मिलता है और kurt क्रेटा में आपको couple torzen beam axle suspension देखने को मिलता है पाकि dimensions जो है वो almost आपको same ही मिलेगी बस थोड़ा बहुत mm का फरक मिलेगा जैसे ester जो है वो क्रेटा से 23 mm जादा length में है जो width है width में भी ester जो है वो 19 mm क्रेटा से जादा आपको मिल जाती है height में भी 15 mm जादा मिल जाती है बट wheelbase की बात करें तो wheelbase में क्रेटा आपको जादा बड़ा wheelbase प्रवाइड करती है और ester थोड़ असा 25 mm के रण आपको कम wheelbase इसमें मिलता है प्राइजिंग की बात करें तो क्रेटा की जो प्राइजिंग है base variant की वह है 10,16,000 बाकि ester की बात करें तो ester की जो base variant style है इसकी प्राइज जो है वो 9,88,000 रुपे जो की काफी value for money आप variant कह सकते हैं कैसी लगी आपको यह हमारी पूरी information अगर अच्छी लगी तो like करिए share करिए अगर आप अपने कुछ views देना चाहते हैं इस इस पर लेकि तो कमेंट में बताइए और अगर चैनल पर नए है तो subscribe जरूर दीजिएगा